नमिश्कार दोस्तों मैं हूँ महेंदर दोगने, motivational speaker और live coach और पत्रिका के सभी दर्शकों को मेरा नमिश्कार आज मैं यहाँ उपस्तित हुआ हूँ, आप सभी को motivate करने के लिए भी थोड़ा सा लेकिन mainly मैं उपस्तित हुआ हूँ stock market के बारे में बातचीर करने के लिए, क्योंकि budget हमारे बहुत पासमें आ रहा है और हमें समझना है, यह हम समझना चाहते हैं, कि budget के दिन या आसपास में क्या चीजे होती है या उस दिन एक फरवरी के दिन क्या चीजे हो सकती है अब यहीं हम बात करते हैं कि stocks का क्या हो सकता है इस बार का जो budget है वो चुनाओ से पहले आ रहा है तो उसके भी अपने माइने है कि normal जो साल होते है और एक जो चुनाओ वाला साल होता है उसमें बहुत ज़्यादा फर्क होता है तो जब इस बार का budget आएगा तो personally मेरी feeling क्या है कि market हो सकता है कि बहुत ज़्यादा up move down move कुछ नहीं करे चुनाओ का result आने के बाद जो भी करना है कुछ market को वो उसके बात करें तो long term या फिर एक short term हम ऐसे बात करें कि उसके बात ऊपर जाएगा या नीचे तो उसके हम बात कर सकते हैं कि यहाँ पर stocks में simple सी चीज़े आप mutual fund SIP करवाते हैं उसमें भी simple सी चीज़ कहते हैं stock market के अंदर भी simple सी बात कही जाती है कि चीज़े अच्छी चीज़े जब भी सफ्ती होते हैं तब आप उन्हें buy करते हैं personally मैं भी इस फंडे को अपनाता हूं कि जब भी मेरे पसंदीता जो share के list बनी नहीं करना है लेकिन मैं bottom में घरी लेता हूं तो मुझे बड़ा मजाता है कि चलो ठीक captain चल रहा है और उसकी राइट को हम enjoy करते हैं अब specific हम लोग एक दो example लेकर बात करें यह suggestion नहीं है फिर से मैं कह रहा हूं लेकिन specially हमें example यह लेना है तो मैं example लेकर बात करना चाहूं फ उसको लगाकर अभी bottom पर आया है अब bottom पर आया है मतलब यहां पर अभी bottom बनता हुआ दिख नहीं रहा है अब हम देखेंगे इसके बाद की market का action क्या होता है तो एक अच्छे भाव पर मुझे लगता है तो मैं personally क्या करता हूं कि जब भी वो खरीदने लाइक भाव पर आई है तो यह जो है अपने पुराने सारे जो लेवल है आज जब मैं इसकी वीडियो को शूट कर रहा हूं या हम बात्चित कर रहे हैं तो इसने एक जो बहुत महत्पूर्ण लेवल है जो की 2850 का था उसको आज तोड़कर एक breakout दिया है अब यह breakout sustain करता है नहीं करता है यह तो आने वाला वक्त ही हमें बताता है लेकिन हम जब भी stocks की बात करते हैं कि उपर जाएगा यह नीचे जाएगा तो मेरा personal fund क्या रहता है कि जब भी कोई stock bottom बनाता है नए bottom बनाता है तब हम उन्हें लेने की कोशिश करते हैं ना कि जब नए top बनाते जाता है तब क्यूंकि जब नए top बनाएगा market या कोई भी stock नए top बनाता है तो हमें वहाँ पर fear रहता है कि यहां से नीचे टपका तो bottom तक आने की उसकी संभावना है लेकिन यदि market के अच्छे share नए bottom बना रहे हैं और condition यदि फिर से uptrend की दिख रहे हैं हमें कि overall market फिर uptrend बना सकता है तो उसके बाद ही हम इसको लेने की कोशिश करते हैं सिंपल सी चीज है अब यदि हम long term बात करें कि long term में चीज़े कैसे हो सकती है देखें कहते हैं कि इनसान हो या share market बहुत ही famous dialogue है कि इनसान हो या share market जाना एक ने एक दिन ऊपर ही है वही simple fund होता है long term के लिए भी कि जब भी अच्छ को सिर्फ देखकर अपने decisions को लेते हैं तो आपको शायद ऐसा नहीं करना चाहिए आपको wait करना चाहिए थोड़ा इंतजार करना चाहिए कि चीजें क्या हो रही है आप पहले से predict करके उसके decision को नहीं ले सकते हैं हाँ price action को देखकर आप decision जरूर ले सकते हैं तो उस time तो हम क कोशिश करें कि अब निफ्टी भी हमें एक up move वापस से शुरू होता हुआ देख रहा है यदि निफ्टी जो है इस level के ऊपर जाता है इसका मतलब यह trend फिर से change हो सकता है अब यहां पर हम दो चीजें देख सकते हैं कि जस प्रकार से मैं यह दो arrow लगा कर आपको यहां समझ करती हैं कई बार निफ्टी में हमने देखा है कि जो पिछला जो पुराना record रहता है वो copy होता है तो यहां पर यह दिया आप बड़ी red candle देख पा रहे हैं उसके बाद आप पांस दिन का up move देख पा रहे हैं तो यहां पर भी आपने बड़ी red candle देखी और उसके बाद हम ती बी registered expert होते हैं उनसे आप सलहा लेकर आप यह फैसले ले सकते हैं कि आपको long term के लिए क्या करना चाहिए आशा करता हूं कि session से आपको बहुत सारी जानकरी मिली होगी और थोड़ा सा help इस चीज में मिला होगा कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए पत्रिका क के सभी दर्शकों को एक बार मेरा फिर से बहुत बहुत धनिवाद जो आपने इतना समय दिया अपनी खुद की learning के लिए और अपने आपको life में आगे बढ़ाने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद